Hi everyone, I am advocate Sapna Kaushik और आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि अगर किसी एक स्टेट की POLICE को दूसरे स्टेट में जाकर किसी व्यक्ति को अरेस्ट करना है, होता है तो उन्हें क्या प्रोसीजर फॉलो करना होता है। कल 6 मई 2022 को पंजाब POLICE ने दिल्ली में आकर दिल्ली के एक नेता तेजिंदर सिंह बग्गा को अरेस्ट किया। दिल्ली POLICE का कहना है कि पंजाब POLICE ने उन्हें भरोसे में नहीं लिया, उन्हें इन्फॉर्म नहीं किया, इसलिए दिल्ली POLICE ने पंजाब POLICE के ऊपर ही किडनैपिंग का केस दर्ज कर दिया। इसके अलावा आपको याद होगा विकास दुबे, जिसने कानपुर में आठ POLICE वालों की हत्या की थी, उसने भी एमपी में जाकर शरण ली और यूपी POLICE ने एमपी से उसको अरेस्ट किया। हालाँकि आते हुए रास्ते में ENCOUNTER में उसकी मौत हो गई, जबकि POLICE का कहना यह है कि एक हादसे में उसकी डेथ हो गई क्योंकि गाड़ी पलट गई थी। आज हम डिस्कस करेंगे कि अगर किसी एक स्टेट की POLICE दूसरे स्टेट में जाकर किसी को अरेस्ट करती है तो POLICE को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कौन सा प्रोसीजर है जो उसको फॉलो करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने Sandeep Kumar versus state, NCT of Delhi and others में कुछ गाइडलाइंस इशू की, जिसमें उन्होंने ये बताया कि अगर कोई भी इंटर स्टेट अरेस्ट होता है, यानी कि किसी दूसरे स्टेट में जाकर किसी की गिरफ्तारी करनी होती है, तो POLICE को किन बातों का ध्यान रखना होगा। जब भी कोई POLICE ऑफिसर किसी दूसरे स्टेट में जाकर गिरफ्तारी करता है तो उसे पहले अपने सुपीरियर ऑफिसर से रिटर्न में परमिशन लेनी होती है। हालाँकि कोई इमरजेंसी केस है तो वहां पर फोन पर भी परमिशन ली जा सकती है। इसके अलावा जब भी POLICE ऑफिसर्स दूसरे स्टेट के लिए निकलते हैं तो उन्हें अपने डिपार्चर की एंट्री कंसर्न POLICE स्टेशन में डेली डायरी में करनी होती है कि कौन-कौन से POLICE ऑफिसर दूसरे स्टेट में गिरफ्तारी करने जा रहे हैं, वो कौन सा व्हीकल यूज़ करने वाले हैं, उसका नंबर क्या है। इसके अलावा एफआईआर की कॉपी और दूसरे रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स की ट्रांसलेटेड कॉपी जिस भी लैंग्वेज दूसरे स्टेट में यूज़ होती है उसमें लेकर जानी होगी। जैसे यहाँ पर पंजाब POLICE दिल्ली आ रही थी तो उन्हें हिंदी या इंग्लिश की कॉपी साथ में लेकर आनी थी। इसके अलावा जिस भी एरिया में जाकर अरेस्ट करना होता है वहाँ के कंसर्न POLICE स्टेशन में जाकर भी एंट्री करनी होती है। वहाँ के एसएचओ, वहाँ के POLICE ऑफिसर को बताना होता है कि वो उनके एरिया के किस व्यक्ति को अरेस्ट करने आए हैं या किस जगह की वो उनको सर्च वारंट लेकर आए हैं और वहाँ की उनको इन्वेस्टिगेशन करनी है। उनको कंसर्न POLICE स्टेशन में जाकर बताना होता है और वहाँ से असिस्टेंस लेनी होती है। जैसे पंजाब POLICE या दिल्ली में आकर तेजिंदर सिंह बग्गा को अरेस्ट करना चाहती थी तो उन्हें कंसर्न POLICE स्टेशन ऑफिसर को बताना चाहिए था कि वो तेजिंदर सिंह बग्गा को अरेस्ट करना चाहती है। ऐसे ही किसी भी आरोपी को गिरफ्तार करना होता है तो बताना चाहिए कि वो किस आरोपी को गिरफ्तार करना चाहती है, उनकी गिरफ्तारी के लिए क्या ग्राउंड्स है, ये सारी चीजें वहां बतानी होती हैं। और गिरफ्तारी करने के बाद दोबारा उस कंसर्न POLICE स्टेशन में डेली डायरी में एंट्री की जाती है कि किस आरोपी को गिरफ्तार किया गया है, उसका नाम क्या है, उसका एड्रेस क्या है और किस ग्राउंड्स पर उनको गिरफ्तार किया गया है।
इसके बाद कंसर्न मजिस्ट्रेट से ट्रांजिट रिमांड भी लेना होता है, उसको वहां पर प्रोड्यूस किया जाता है और वहां से रिमांड लेकर दूसरे स्टेट आप POLICE उनको लेकर जा सकती है। और वहां पर पहुंचने के 24 घंटे के अंदर अंदर उन्हें कंसर्न मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस किया जाता है और उनको बताया जाता है कि वहां से उनको अरेस्ट करके लेकर आए हैं, उनका नाम क्या है, उनके रिलेटिव को इन्फॉर्म किया था और उनको ये बता दिया गया है कि बेल उनका अधिकार है, किन ग्राउंड्स पर उनको अरेस्ट किया गया। फिर सारी फॉर्मेलिटीज़ जैसे कि किसी नॉर्मल अरेस्ट में की जाती है, जो गाइडलाइंस डी के बासु के केस में इशू की गई थी उनको फॉलो किया जाता है। तो ये कुछ गाइडलाइंस थी जो पंजाब POLICE को इस केस में ध्यान रखनी चाहिए थी या किसी भी POLICE ऑफिसर को याद रखनी चाहिए जब वो दूसरे स्टेट में अरेस्ट करने जाते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी और आप किन और मुद्दों पर वीडियोस चाहते हैं प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए।